Redmi Note 4 के लिए Lineage OS 18.1 का लेटेस्ट बिल्ड आ गया Android 11 का, और इस बिल्ड के अंदर आपको कुछ चेंजेस भी देखने को मिल जाते हैं जिनके बारे में आपको वीडियो में बताऊंगा। और जैसे कि ये मोस्ट स्टेबल बिल्ड है Redmi Note 4 के Android 11 की रोम्स में अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा बिल्ड है ये और काफ़ी स्टेबल भी मिल जाता है। तो अब इसके अंदर हमें क्या कुछ मिलता है इस अपडेट में, परफॉर्मेंस या बैटरी में क्या फ़र्क पड़ा है उसके बारे में बताऊँगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा। जैसा कि एंड्रॉयड वर्जन 11 है और Lineage OS वर्जन 18.1 है और ये बिल्ड है 8 दिसंबर 2021 का। एंड यहाँ पे सिक्योरिटी पैच दिसंबर 2021 का है और वेंडर पहले फरवरी का हुआ करता था लेकिन अभी जुलाई 2021 का है, तो ये भी अपडेट किया गया है। और कर्नल हमारा जेडलोस का ही है लेकिन ये अपडेटेड है पिछले वाले से, तो ये भी अपडेट किया गया। हालांकि नेटवर्क एंड इंटरनेट आपका सेम रहेगा, कनेक्टेड डिवाइस के अंदर कास्ट काम कर रहा है, ऐप एंड नोटिफिकेशन भी सेम ही है। बैटरी के अंदर आपको एक चेंज मिलेगा कि बैटरी सेवर एंड परफॉर्मेंस में जाओगे तो यहाँ पे एक्सटेंडिंग बैटरी लाइफ अब दे दिया गया, जिसमें आप ऑप्टिमाइज़ या फिर फुल फुल्ली ऑप्टिमाइज़ आप कर सकते हो। तो ये दो ऑप्शन आपको यहाँ पे बैटरी लाइफ में देखने को अब मिल जाएंगे। तो ये दो ऑप्शन न्यू ऐड किए गए हैं, बाकी कोई चेंज नहीं है। लेकिन बैटरी की बात करें टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद सेवेंटी सेवन परसेंट बैटरी मिली, जबकि पिछले अपडेट में फोर आवर नॉर्मल ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले किया था तो सिक्सटी फोर परसेंट मिली थी। अगर उसके हिसाब से बताऊँ तो इस अपडेट में आपको 65 या 64 ही मिलती, यानी कि पिछले जैसा ही बैटरी रहने वाला, सिमिलर ही अच्छी है। बाकी डिस्प्ले के अंदर आपको ऐसा कोई चेंज नहीं मिलता, बस एक ही चेंज मिलेगा, वो भी आपको लास्ट में मिलता है, जो कि आगे दिखाऊंगा। फिलहाल लॉक स्क्रीन देखोगे तो पूरी तरीके से सेम है, अमीन डिस्प्ले भी हमें सेम ही मिलता है, लेकिन जो चेंज है वो आपको लास्ट में देखने को मिलेगा, वो है यहाँ पे टॉर्च सेटिंग्स, जो कि पहले हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिलती थी लेकिन अभी अब यहाँ पे मिल जाती है। और साउंड की बात करें तो साउंड के अंदर भी आपको ऐसे कोई चेंज नहीं मिलता है। और यहाँ पे जो डायरेक्ट साउंड एनहेंसर, हालांकि मेरा तो काम नहीं कर रहा है, लेकिन काफ़ी यूज़र बोलते हैं उनका वर्किंग रहता है, तो वर्किंग हो गई फ़िलहाल। एंड सिक्योरिटी के अंदर हालांकि यहाँ पे कोई चेंज नहीं मिलता, लेकिन रिस्पॉन्स कैसा है वो अगर आप देखोगे तो रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। जैसे कि पहले में मिलता था अच्छा रिस्पॉन्स, उसी तरीके से है। फेस अनलॉक भी अच्छे से काम कर रहा है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत हमें नहीं मिलती इसके सिक्योरिटी की सेटिंग्स में या फिर बाकी फिंगरप्रिंट या फेस अनलॉक की बात करें, दोनों अच्छे से काम कर रहा है। और डिजिटल वेलबींग का भी सपोर्ट है। वहीं सिस्टम में जाओगे तो बटन के अंदर से आपको नेविगेशन बार इनेबल करना पड़ेगा, उसके बाद आप जेस्चर में जाओगे तो वहाँ से फिर जेस्चर आपको यूज़ करना है या फिर बटन, तो आप यहाँ से चूज़ कर पाओगे। सिस्टम नेविगेशन वहाँ से नेविगे बटन के अंदर से नेविगेशन बटन को नेविगेशन बार को इनेबल करोगे तभी ये सिस्टम नेविगेशन शो करता है। हालांकि हार्डवेयर बटन आप यूज़ नहीं कर पाओगे उसके बाद, ये चीज़ आप ध्यान रखना।
बाकी यहाँ बटन के सेक्शन में किसी में भी चेंज नहीं हुआ है, लेकिन आपका स्टेटस बार के अंदर चेंज मिलेगा, वो भी यहाँ पे ऑटो हाइड का ऑप्शन जो कि क्लॉक में मिलता है। तो ये ऑटो हाइड का ऑप्शन न्यू ऐड किया गया इसके अंदर में। अब ये काम किस तरीके से करता है, जैसे ही मैं यहाँ पे होम स्क्रीन पे जाऊँगा तो क्लॉक आप स्टेटस बार से देख सकते हो गायब हो चुका हुआ है, बाहर फिर वापस आ जाता है, यानी कि होम स्क्रीन पे क्लॉक आपके देखने को नहीं मिलेगी इसको इनेबल करने के बाद वो हाइड हो जाती है। बाकी फिर बैटरी स्टाइल सारी चीज़ें सेम ही रहेगी, वहीं जेस्चर के अंदर भी सब कुछ सेम ही है। पावर मेन्यू के अंदर से ही आपको एडवांस स्टार्ट इनेबल करना पड़ेगा और स्वाइप टू स्क्रीनशॉट भी मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे वही है कि डिलीट का ऑप्शन नहीं मिलता और स्क्रॉल का ऑप्शन देखने को यहाँ पे स्क्रॉल नहीं मिलता इसके अंदर में। बाकी अपडेटर है और जो प्रीवियस बिल्ड में थे, पिछले बिल्ड में थे, उनको ओटी अपडेट मिल गया हो गया, बिल्कुल वर्किंग है ओटी अपडेट, तो आप कर सकते हैं। तो ये ओटी अपडेट भी मिलता है इसके अंदर। बाकी फिर स्टेटस बार के अंदर हालांकि यहाँ पे ऐसा कुछ चेंज नहीं, बस वही बैटरी सेवर जो लाइफ ऐड किया गया उसी का टाई लेके यहाँ पे अब आपको मिल जाएगा और कोई चेंज देखने को नहीं मिलता। तो यहाँ पे बैटरी सेवर लाइफ का बस टाइल्स भी ऐड कर दिया गया है जो कि हमें बैटरी के अंदर ऐड हुआ है न्यू फीचर, तो यहाँ पे इसका टाइल भी मिल जाता है। और ये स्क्रीन रिकॉर्डर है, हालांकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, पहले भी ये बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा था और अभी भी जो है अच्छे से ही काम कर रहा है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं मिलती स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर। वॉल्यूम पैनल पहले की तरह रहेगा, एक्सपेंड हो जाता है। बाकी ऐप ओपनिंग भी अगर आप देखोगे, हालांकि इसके अंदर थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट मुझे इस बार देखने को मिली है इसके अंदर में कि पहले से थोड़ा बेटर लग रहा है और काफ़ी स्मूथ ओपन हो रहा है, कोई भी लैग नहीं है। रिसेंट में हालांकि कोई चेंज नहीं था। बाकी आपका जो लॉन्चर है वो भी सेम ही रहेगा, hidden app and protected app यहीं पे मिल जाता है। एंड अगर हम यहाँ पे बात करें कैमरे की, तो कैमरा आपका नॉर्मल वाला ही रहेगा जैसे कि हमेशा मिलता है इसके अंदर में। तो जी के में इंस्टॉल कर लेना, ये अच्छे से काम कर रहा है। बाकी ऑडियो इफेक्ट्स वर्किंग है, एफ एम काम कर रहा है और म्यूज़िक मिल जाता है, लेकिन इसका जो ओके गूगल है वो काम नहीं करता इसके अंदर में। और जैसे कि वनीला बिल्ड के साथ ही आता है रोम। और प्ले स्टोर की तरफ अगर हम यहाँ पे चलते हैं तो प्ले स्टोर आपका सर्टिफाइड रहेगा, जैसे कि पहले भी सर्टिफाइड मिलता था, यानी कि सेफ्टी नेट पास है तो बैंकिंग ऐप यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। और कॉलिंग के अंदर वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल आप आराम से कर पाओगे, Bluetooth audio media and calling दोनों पे ही काम कर रहा है। और इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग मिलता है और ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग भी सेटिंग पे है, तो आप इनेबल कर लेना उसको। एंटूटू स्कोर one lakh four thousand five hundred ninety है और पिछले अपडेट के अंदर वन लाख सिर्फ हमें स्कोर मिला था, वन लाख टू हंड्रेड। तो यहाँ पे थोड़ा सा इंप्रूव ज़रूर हुआ स्कोर में भी। और ग्राफिक तो फिलहाल हमें सेम ही मिलेगी जैसे कि हमेशा देखने को मिलती है, स्मूथ हाई, बैलेंस में मीडियम और एच डी का सपोर्ट तो नहीं मिलता, तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड हाई पे खेलने वाले हैं। और अगर हम यहाँ पे बात करें इसके गेमिंग के बारे में, तो गेमिंग परफॉर्मेंस में भी थोड़ी बहुत आपको इंप्रूवमेंट मिल जाती है, यानी कि ज़्यादा उतना कुछ खास फ़र्क नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन हाँ पहले भी आपका बेटर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था गेमिंग का इसके अंदर में, और अभी भी आपको अच्छा ही मिलता है। पहले से थोड़ा बहुत आपको ज़रूर यहाँ पे एनिमेशन के मामले में भी बेटर मिल जाएगा और गेमिंग भी थोड़ी सी बेटर है। और बैटरी बैकअप तो हालांकि अगर हम पिछले हिसाब से अगर आपको बताएं तो इस बार अगर मैं फोर आवर नॉर्मल ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करता तो ये जो है आपका सिक्सटी फोर या सिक्सटी फाइव परसेंट के करीब ही देखने को मिलता है, यानी कि बैटरी बैकअप हालांकि सिमिलर ही है, पहले की तरह है जैसे कि पिछले अपडेट में था, तो अच्छी बैटरी बैकअप है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
और यहाँ पे परफॉर्मेंस में ज़रूर आपके थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाते है और आपका जो ऐप ओपनिंग है यूआई हो वो थोड़ी सी बेटर मिल जाती है। ऐप ओपनिंग काफ़ी स्मूथ है, तो इंप्रूवमेंट तो ज़रूर हुई है। और सिक्योरिटी पैच अपडेट हुआ जैसे कि, और बाकी जो चीज़ें ऐड हुई हैं उनके बारे में भी आपको बता ही दिया क्या कुछ ऐड हुआ है। यही था इस वीडियो के अंदर, इस अपडेट में फ़िलहाल चेंजेस जो हुए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.